ओ भाई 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 ये दुख खतम काहनी होता बे टीम इंडिया को हारी इतना टाइम हो चुका है मगर ये बिगड़ा हुआ मूर सुधरने का नामी नहीं ले रात को दो बजे सुसू करने के लिए बातरूम भी जाता हूं तो मैच की याद आ जाती है और मन खरा होता काश काश बुमरा की बॉल पर लबूशें को अंपायर ना लबी डवलू दे दिया होता काश बाकी मैचों की तरह कोली उस दिन भी एंड तक टिक गय होते मतलब इतने काश है कि क्या बता हूं ना मेरे काश खतम हो रहे हैं ना मेरी रग-रग में समाया दुख बार-बा जाते हैं मगर हम इतने अच्छे कप बनेंगे कि ICC चैंपियन बन जाए हम कितना भी कहें कि तो क्या हुआ हम फाइनल हार गए हमने पूरे टोर्नामेंट बहुत अच्छा खेला मगर अंदर से हम भी जानते हैं कि आखिर में दुनिया सिर्फ चैंपियन को याद रखती है मे या कोई दवा भी है या नहीं यह बहुत सारे सवाल हैं जिस पर आज हम डीटेल में बात करने वाले वीडियो पूरी देखिएगा और शेयर जरूर करिएगा हमें इंस्टाग्राम पे भी जरूर फालो करेगा मगर उससे पहले हम पड़ो सी बांगलादेश की कुछ बात कर सच में या जब से मैंने इन लोग के कुछ वीडियोस देखे हैं मेरे दिमाग का दही हो रखा है तीम इंडिया की हार के बात सोचल मीडिया पर बहुत सारे वीडियोस वाइरल हो रहें जिसमें बंगलादेश की क्रिकेट फैन्स टीम इंडिया की हार पर जशन मना रहें, celebrate क वो केह रहें कि टीम इंडिया की हार देखकर उनके मन में खुशी कि जर्ने फूट रहे है भारतियों को यू रोता देखकर उनको मज़ा आ रहा है एक ने तो कहा कि किसी भी टीम को जीतता हुआ हम देख लेंगे मगर इंडिया को नहीं सुनिये और ऐसा नहीं कि भारत की हार पर खुश होने वाले एक कोई दस-बीस लोग लगभग पूरे बांगलादेश में भारत की हार पर खुश ही मनाएंगे इतना तो शायद पाकिस्तान में भी लोग सेलिबरेट नहीं करने जब मैने ये बयान सुने तो एक साथ कई सारी बात है न मेरे मन मियाने की पहली तो यह कि चलो इसमें कोई हरानी नहीं कि आपका पड़ोसी देश आपकी जीत पर नजर आए आपकी जहरीली मानसिक्ता दिखाई दे तो आपको थेरानी होती है बांगलदेशे फैंस जब बांगला भाशा में भारत को गाली दे रहे हमारी हार पर खुश हो रहे हैं तो उन्हें सुनकर मुझे सिर्फ पुर सिर्फ उन पर तरस आता है क्यूं तरस आता है जब मैं इसके रीजन्स बताउंगे इसकी वज़े बताऊंगा तो खुद बांगलदेश फैंस के कानों से धुवा निकल जाएगा इससे पहले कि मैं उन कारोनों पर आऊँ आपको बता देता हूँ कि आप सिर्फ एक रुपए में आईफोन 15 जीत सकते हैं इसके लिए करना आपको यह है कि 23 नौंबर को होने वाले इंडिया उस्ट्रिला टीट्वेंटी मैच की टीम बनानी है माइलेवन सरकल अगर आपके फोन में यह आप नहीं है तो दिस्क्रिप्शन में लिंक दिया उस पे क्लिक करके इस आप को डाउनलोड करो बड़े बड़े प्राइसे हैं 23 नौंबर वाले मैच की टीम बनाईए ए गीववे कॉंटेस पे चले जाईए लेकिन एक जरूरी बात यह कॉंटेस सिर्फ मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए है और जो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है वहीं से अक्टिवेट होगा एंट्री फीस सिर्फ एक रुपे टॉप कर जाने पर ब्रैंड न्यू आइफोन 15 जीतने का मौका है मेगा कॉंटेस भी जोईन करना फर्स प्राइस में एक करोड रुपे मेरा कूपन को जरूर यूज करना एक्स्टा कैश के लिए ठीक है बाकि टीम बनाने में हम आपको अपनी नोपो चैनल पर हेल्प कर देंगे ठीक है वीडियो पर वापस आते हैं मैं यह कहा रहा था कि जब बांगलादेशी फैन्स को भारत को में गाली देते देखता हूँ तो मुझे उन पर सिर्फ और सिर्फ तरस आता है ऐसे बात वही आदमी कर सकता है जिसे पता नहीं है कि वह आया कहा से है उसकी आइडेंटिटी क्या है पहली बात तो चपडगंजी हूँ एक बात सुनो क्लिरली जिस बांगला भाषा में तुम भारत को गाली दे रहे हो जिस बांगला भाषा में तुम भारत को दुश्मन मुल्क बता रहे हो वो भाषा खुद भारत में पैदा हुई जिस बांगलादेश मुल्क में आज तुम चैन की जिंदगी जी रहे हो अगर भारत नहीं होता तो वो देशी नहीं बनता अगर भारती फॉच दखल ना देती तो तुम वेस्ट पाकिस्तान की एक कॉलोनी बन कर रह जाते है जिस भारत को तुम गाली दे रहे हो गरिया रहे हो उसी भारत में 2-6 करोड बंगाली मुसलिम वैध या अवै तरीके से रह रहे है जिस भारत से तुम इतनी नफरत करते हो वही भारत तुमारे करोड़ों लोगों का घर बना हुआ है जिस भारत की हार पर तुम इतना नाच रहे हो, विदेशों में इसी भारत के नाम पर तुम अपने hotel, restaurant या departmental store का नाम रखते हो क्योंकि तुम्हें भी पता है कि विदेशों में भारती पहचान की क्या इज़त है और तो और अपने जिस राष्टगान आमार सोनार बांगला पर तुम्हें इतना नाज है, वो भी एक भारती रविंद्र रनाट टेगोर जी ने 1905 में लिखा है इसे जब मैं कुछ बांगला देशियों को भारत को गाली देते हुए देखता हूँ, भारत की हार पर नाशते देखता हूँ, तो मुझे इन पर हुस्सा नहीं, तरस आता है क्योंकि दुनिया में उस इनसान या कौम से ज़ादा बदनसीब और कोई नहीं, जिसे पता ही नहीं कि उसकी पहचान क्या है इनडियार परा जोए, जो तो टना वस्टुलिया जिता ही कुछी होई सी, तरचे बेशी कुछी होई सी, इनडिया परा जितो हुआर कर लें और भारत की हार पर नागिन डांस करते हुए, इन बंगालियों से मैं पूछना चाहता हूँ कि भाई, हमारा तो हम देख लेंगे, फाइनल हार गये तो क्या हुआ, पूरा टोर्नमेंट शेर की तरह खेले हैं, फाइनल हार भी गये तो क्या हुआ, फाइनल में पहुंच तो इसले दो वर्ल्लकप में दस टीमों में से भी तुम आठवे नंबर पर आ रहे हुआ, ऐसा नहीं है, कि तुम कोई 10-20 खेल खेलते हो, ले देकर एक क्रिकेट ही खेलते हो, और वो भी इतने सालों में खेलना नहीं सीख पाए, चालीस-पचास लाग की आबादी वाला और वो हसने लगे, सच मैयार, हैरान हो गया मैं यह देखकर कि कोई देश या कौम इतना गिरा हुआ हरकत कैसे कर सकता है, कि वो हजारों का जुंड बनाकर इखटा हो जाए, और अपने पडोसी की हार को चेर करने लगे, है, आभी चक्ति, मैं जानता हूं जो ताकतवर होता स्ट्रॉंग होता है, उसे शोभा नहीं देता कि वो अपने से कमजोर का मजाक उड़ा है, मगर जो कमजोर होता है, उसे भी दूसरों पर हसने से पहले अपनी खुद की आवकात का पता होना चाहिए, तुमें नाश्ता देख लगा कि तुम शायद अपनी आवकात भूल गय किसी का काम में मन नहीं लग रहा है, मेरा खुद का नहीं लग रहा है, मगर मैं सच कहूँ, पड़े ध्यान से सुनना इस बात को, मुझे पूरे उम्मीद है, कि अगर आपने इस बात को जो मैं कहने जा रहा हूँ, अच्छे से गर समझ लिया, तो फाइनल में मिली हार का द हारे, 2022 में T20 का सेमी फाइनल हारे और 23 में एक बार फिर से हम फाइनल में हार के, अब आप कहेंगे रोनक भई, इतनी सारी हार के बीच भी कोई पॉजिटिव चीज है, तो भईया पॉजिटिव चीज है, आराम से सुनीए गा, देखो स्पोर्ट्स में क्या होता है न, कोई भी टीम रातोरा चैंपियन नी बन जाती है, एकाट टोर्नामेंट हम जीत भी जाएं, मगर चैंपियन बनने का DNA तयार होने में सालों लग जाते हैं, इसको आब ऐसे समझेए कि जब से हम बड़े हुए हैं, हम ऑस्ट्रिलिया को जीतता हुआ ही देख रहे हैं, हमेशा जीत इतने साल बीत गए हैं, अभी भी, कभी भी ऐसा फेज नहीं आया, जब आप ये कह सकें कि आस्ट्रिया की टीम बड़ी वीक और कमजोर टीम, अब दूसरी तरफ आप टीम इंडिया को ले लो, हम 1983 में वर्ल्ड कप जरूर जीते, लेकिन ये भी सच है कि टीम इंडिया उस जाते थे कि भाईया हमारी टीम सेमी फाइनल में पहुचे, आप अपने पापा को चाचा को ताउजी को पूछे, वो लोग जरूर ये बताएंगे, शेर करेंगे कि यार अपनी टीम उस टाइम आगे पहुच ही नहीं पाती थी, 83 के बाद हम 87 में सेमी फाइनल में पहुचे मगर हार गए, 2007 में तो पहले राउंड में ही बाहर हो गए, मतलब ये 25-30 साल ऐसे थे जब टीम इंडिया सेमी फाइनल में भी रेगिलरली नहीं पहुच पाती थी, मगर माही भाई के, धोनी के, कप्तान बनने के बाद चीजें बदली, चेंज हुई, हमने 2007 का T20 World Cup जीता, 2011 11 का World Cup जीता, और तब से अब तक लगा था और जो चारों World Cup हुए, उसके सेमी फाइनल में पहुचे हैं, अब तक जो दोनों टेस्ट चैंपिंशिप हुई है, उसके हम फाइनल में पहुचे हैं, उसमें भी बड़ी बात, एक वक्त 90s में ऑस्टेलिया में टेस्ट जीतना आज वंडे में इंडिया पाकिसान को कोई मुकाबला ही नहीं, यह सब बात करने के पीछे एकी परपस है, अब देखिए, पिछले 25 सालों में इंडियन क्रिकेट कहां से कहां आ गया, इसले मेरा मानना है कि जिस तरह टीम इंडिया ने वर्ल्ड कप के सेमी फाइनल में जाएगा, इसका बेस्ट एक्जांपल देता हूं, दो साल पहले जब टीम इंडिया गाबा में खेल रही थी, चौथे टेस्ट का आखरी दिन था, कोली, बुमरा, शमी समेत, साथा आट सीनिर खिलाडी टीम में नहीं थे, गाबा में कई सालों से ऑस्टेलिया हारा भी नही और उसे जीताने वाले कौन थे, सारे नहीं लड़के, बनलब जो काम आज तक एक से एक धासू इंडियन प्लेयर्स नहीं कर पाए, उसे उस काम को 22 साल के लड़कों ने कर दिखाया, इंडियन यूथ का ये जो confidence है न, यही हम सब की सबसे बड़ी hope है, इसलिए मैं बार-ब वो अपनी ताकत भूल गया था, मगर अब धीरे-धीरे हमारा देश खड़ा होने लगा है, इसका साथ तो दो, थोड़ा सबर रखो, बेशक एक दिन हम वहाँ ज़रू पहुँच जाएंगे, जहां कोई नहीं पहुचा होगा, बाकी खेलों में यह होने भी लगा है, हमारी जो तैक किया है, वो लाजवाब है, इसलिए आप भी होफ्फिल बने रहें, और अपने देश और अपनी टीम को सपोर्ट करते रहें, अपने कप्तान को सपोर्ट करते रहें, हर एक खिलाडी को सपोर्ट करते हैं, जल्दी वो टाइम भी ज़रूर आएगा, जब टीम Circle app को डाउनलोड करो, इंडिया उसिले की T20 सीरीज में अपनी टीम बनाओ, एक रुपे में आईफोन और बड़े सारे celebration पर इस हरकत पर आप क्या सोचते हैं, सिर्फ एक शब्द में लिखेगा comment section Thank you for watching, नमस्ते, जै हिंद, जै भारत